Guys, हम जानते हैं कि ट्रांजिस्टर की 3 lakhs होती हैं और वो होती हैं base, collector और emitter लेकिन क्या आप जानते हैं कि आप इनको identify कैसे कर सकते हैं पहला तो तरीका यह है कि simply आप Google पे जाएंगे ट्रांजिस्टर का part number लिखेंगे, model number लिखेंगे और आपको वहाँ से उसकी data sheet मिल जाएगी और आपको उदर से उसके सारे के सारे जो characteristics हैं including the pin configuration वो हमें पता चल जाएगी बट कुछ cases में ऐसे हो सकता है कि आपके पास internet की availability ना हो या फिर ये भी हो सकता है कि आप किसी ऐसे circuit को troubleshoot कर रहे हो कुछ ऐसा आप कर रहे हों कि जहां पे आपको transistor का जो part number है वो पता ना चल रहा हो या तो कुछ circuits होते हैं कुछ circuits होती हैं जो कफी ज़्यादा congested होती हैं और heat sinks वगएरा लगे होते हैं तो वहाँ पे हमें model number जो है वो दिखाई नहीं दे रहा होता तो ऐसे में हम क्या कर सकते हैं ऐसे में हमारे पास एक multimeter का होना जुरूरी है और बस और कुछ भी नहीं तो अब मैं आपको बताता हूँ कि आप transistor की जो pin configuration होती है उसका base collector और emitter होता है वो किस तरह से detect कर सकते हैं तो guys मैंने एक sheet बनाई है जैसे कि आप देख सकते हैं for your better understanding था कि आपको उची तरह से मैं समझा सकूँ NPN और PNP transistors है हमारे पास यहाँ पे C5200 और 2SA1943 और है हमारे पास एक diode अब diode का मैंने use यहाँ पे क्यों किया है अब जानते हैं कि internal secretary जो होती है हमारे transistors की वो PN junction पर based होती है जिस पर हमारा diode based होता है तो इससे आपको clear understanding हो जाएगी सबसे पहले में आपको diode की जो measurements हैं वो करके दिखाता हूँ कि हम एक diode को जब measure करते हैं हमारे multimeter से तो anode को और cathode को हम किस तरह से measure करते हैं जो positive probe होती है हमारे multimeter की वो हम रखते है anode पर और negative probe होती है वो हम रखते है cathode पर तो हमें value show होती है अगर हम EC को alert कर देंगे तो हमें value show नहीं होगी जैसा कि आप देख सकते हैं यह जो diode है जो कि मैंने PNP जो हमारा transistor है उसकी जगा के अपर लगाया था इसकी भी हमें value इस तरह से show हो रही है जैसे कि आप जानते हैं हमारे पास होता है base collector और emitter और जो diagram होती है transistor की वो कुछ इस तरह से होती है जैसा कि आप देख रहे हैं मैं आपके सामने लिख रहा हूँ base collector और emitter ताकि आपको और एची तरह से पता चल जाए तो guys आप देख सकते हैं कि diode की हमें value show हो रही है क्योंकि मैं probes को ठीक तरह से राक रहा हूँ अब जहां तक transistor की बात है तो हमें यहां पर पता है कि base और collector और emitter क्या है इस transistor का तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने जो negative probe है वो base पे लगई और positive probe emitter पे लगई या collector पे लगए तो हमें value show हो रही है इसका मतलब यह हुआ कि यह जो transistor है यह PNP transistor है हमारे पास अगर यही probes मैं उलट लगाऊंगा तो हमें meter पे digital multimeter पे कोई value show नहीं होगी तो इसका मतलब यह हुआ कि यह जो transistor है हमारे पास यह PNP transistor है इसी तरह से अगर मैं diode पे उलट प्रॉप्स लगाऊंगा means के cathode की जगा के ओपर positive और anod की जगा के ओपर negative तो हमें कोई value show नहीं करेगा guys यह simple सा mechanism है और अभी तक आपको मेरे हिसाब से समझ आ गई होगी कि हम transistor को कैसे test कर सकते हैं अब है हमारे पास NPN transistor 2SC 5200 इसको भी हमने same इसी तरह से check करना है बट यह होगा के जो positive probe है वो हम base पर रखेंगे और negative हम collector या emitter पर रखेंगे तो हमें value show हो जाएगी तो it means के यह हमारे पास NPN transistor है इसी तरह से मैं diode को यहाँ पर पहले measure करूँगा आपको दिखा रहा हूँ के यहाँ भी हमें उसी तरह से show रहा है यह जैसा के आपको मैंने भी बताया के positive probe मैंने रखी base पर और negative रखी collector या emitter पर तो हमें value show हो रही है इनको मैं OLED कर दूँगा तो हमें कोई value show नहीं होगी जैसे हमें diode पर नहीं हो रही इसी तरह से हमें transistor के ओपर भी कोई value show नहीं होगी तो guys that's it आपने देखा यह कितना ज़्यादा simple था किसी भी transistor की जो pin configuration है उसको determine करना base collector और emitter को determine करना तो guys देखा आपने कितना easy और कितना simple था transistor की जो base collector और emitter है उसको detect करना PNP और NPN transistor को हम किस तरह से differentiate कर सकते हैं आपने देखा multimeter की मदद से बहुत ही easily इसके अलावा transistor की basic functioning के बारे में भी आपको बहुत ही मैंने कोशिच की कि easily पता चाल जाएक इसकी basic functioning क्या होती है क्योंकि एक diode ही होता है इसके अंदर भी diode की तरह PN junction होता है तो PN junction के लिए ही तो PN junction ही work करता है transistor के अंदर तो guys उमीद करता हूँ आपको वीडियो पसान आई होगी अगर वीडियो पसान आई है तो channel को subscribe अगर आप new है और वीडियो को जाते जाते like जरूर कीज़ेगा मिलते हैं next वीडियो में good bye